Hello friends, welcome to the CKD stock market news. आप सभी का CKD stock market news में अगेन फिर से बहुत स्वागत है। मेरे दोस्त पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए आज बात करते हैं Suzlon Energy लिमिटेड के बारे में, क्योंकि जैसे ही ये शेयर प्राइस गिरने लगता है तो लोग फिर खरीदने की चेष्टा नहीं करते हैं, पर जैसे ही प्राइस ऊपर चलने लगता है तो पब्लिक उस पर टूट पड़ती है और अल्टीमेटली आपको वीडियोस भी इतने ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं, फिर आपको ऐसा लगता है जैसे ये शेयर प्राइस अब गिरेगा ही नहीं। वैसे ही कुछ देखने को मिल रहा है यहाँ पर Suzlon Energy के ऊपर। ये शेयर प्राइस छः रुपये पे था, फिर धीरे धीरे आठ रुपये पर आ गया, फिर से लोग आठ रुपये पे खरीद लिए होंगे, फिर वापस से ये सात रुपये पर चला गया। उस बीच में हुआ होता क्या है कि जब ये शेयर प्राइस बहुत तेज़ी से तीस चालीस परसेंट ऊपर का रिटर्न दे देता है तो लोग उसी तीस चालीस परसेंट के ऊपर ही जाके शेयर को खरीद लेते हैं। अल्टीमेटली होती क्या है, प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है, शेयर वापस से शेयर वापस से उसके बाद में तीस से चालीस परसेंट करेक्ट होते हुए इन्वेस्टर्स को देखने को मिलता है और जैसे ही करेक्ट हो जाता है फिर इन्वेस्टर्स डर जाता है। तो आज इसी के सब्जेक्ट में बात करेंगे कि लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए कुछ ऐसे स्टॉक्स में जबकि इस तरीके की वॉलेटिलिटी चल रही हो। मेरे दोस्त अगर इसके मार्केट कैप की बात करेंगे अठारह हज़ार एक सौ तेईस करोड़ का इसका मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करेंगे चौदह रुपये अस्सी पैसे का है। हाई कंपनी ने पंद्रह रुपये अस्सी पैसे का लगाया, लो कंपनी ने पाँच रुपये बयालीस पैसे का लगाया। मेरे दोस्त अगर किसी ने एक साल, पूरे एक साल इस शेयर के अंदर वेट किया होगा तो डेफिनेटली उसको ये पाँच रुपये बयालीस पैसे का रेट वहां पर आया था जब कंपनी का राइट इशू आया था। ठीक है, बारह सौ करोड़ के आसपास का राइट इशू था, फुली सब्सक्राइब्ड हो गया था पूरी तरीके से। वहीं पर देखिए मैंने एक वीडियो भी बनाया था, बोला भी था कि जब भी किसी कंपनी का राइट इशू आता है या जब किसी कंपनी का लॉस मेकिंग से प्रॉफिट मेकिंग की तरफ आगे बढ़ती है तो डेफिनेटली शेयर प्राइस वहां से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देखते हुए देखने को मिलता है। और इस कंपनी ने भी ऑलमोस्ट पाँच रुपये बयालीस पैसे से सीधा सीधा दो सौ परसेंट से ऊपर का रिटर्न इन्वेस्टर्स की झोली में डाल दिया। अब मेरे दोस्त आने वाले समय में क्या हो सकता है, अगर इसके पीई की बात करेंगे एक सौ सात का है तो डेफिनेटली अब वैल्यूएशन तो काफ़ी हाई हो गए हैं। बुक वैल्यू की बात करेंगे केवल पॉइंट एट एट का है। डिविडेंड फिलहाल कंपनी अभी नहीं देती है, पर return on capital employed finally twenty percent से ऊपर मेंटेन करते हुए कंपनी दिख रहा है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। फेस वैल्यू दो रुपये का है, यानी कि एक स्प्लिट आपको फिलहाल तो स्प्लिट तो अब देखने को नहीं मिलेगा इस कंपनी को, क्योंकि अब ये प्रमोटर्स भी इस कंपनी के लिए चाहेंगे कि इस शेयर का प्राइस पचास से सौ रुपये के बीच में जाए, उसके बाद चेष्टा करेंगे कि क्या करना है। ये कंपनी उन्नीस सौ पचानवे में बनी, बहुत पुरानी कंपनी है। Suzlon Energy लिमिटेड के नाम से आप इसे जानते हो। Wind turbine generators and related components उसका बनाते हैं। देखिए विंड टर्बाइन उसके जो जनरेटर होते हैं प्लस उसके कंपोनेंट होते हैं, एक तरीके से देखेंगे तो इनका बहुत बड़ा मार्केट है इंडिया के अंदर और बहुत सारी चीज़ें ये एक्सपोर्ट करते हैं। ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूएसए हो गया, यूरोपीय कंट्रीज़ को बहुत सारी चीज़ें ये एक्सपोर्ट भी करते हैं, जिससे इनका रेवेन्यू काफ़ी हद तक एक्सपोर्ट से भी आता है। और सबसे बड़ी बात है कि एक्सपोर्ट में इनकी कहीं ना कहीं बहुत अच्छी पकड़ भी है। मेरे दोस्त इसके साथ साथ अगर मैं कंपनी के रिजल्ट्स की बात करूंगा तो देखिए दिसंबर और मार्च क्वार्टर में कंपनी का रिजल्ट्स बहुत शानदार आए। कंपनी के अगर मैं यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करूंगा, जहां लास्ट क्वार्टर में अठहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट था, अभी 320 करोड़ का नेट प्रॉफिट आ गया। ईपीएस जहां केवल छः पैसे का था, वहां केवल बाईस पैसे का आते हुए ईपीएस देखने को मिला। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर कंपनी की सेल बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल तो गिरी है, छः हज़ार पाँच सौ बयासी से गिर के पाँच हज़ार नौ सौ इकहत्तर रह गई। खर्चे की बात करेंगे, वहीं कंपनी का खर्चा भी गिर गया, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। कंपनी कहीं ना कहीं चाहती है कि केवल अगर हम भले ही सेल ना कर पाएँ पर खर्चे पे अपना कंट्रोल रखेंगे, जिससे कंपनी का प्रॉफिट धमाकेदार देखने को मिले। जहां लास्ट ईयर एक सौ सतहत्तर करोड़ का नेगेटिव नेट प्रॉफिट था, वहीं दो हज़ार आठ सौ सत्तासी करोड़ का पॉजिटिव नेट प्रॉफिट देखने को मिला। ईपीएस की बात करेंगे, सत्रह पैसे का जहां नेगेटिव ईपीएस था, फिलहाल दो रुपये अट्ठाईस पैसे का पॉजिटिव ईपीएस देखने को मिल रहा है। मेरे दोस्त, अगर मैं इसके बैलेंस शीट की बात करूंगा तो जो रिजर्व से नेगेटिव में थे साढ़े पाँच हज़ार करोड़ के आसपास, केवल तेरह सौ पचपन करोड़ के नेगेटिव में बचे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये चौबीस में दो हज़ार मार्च दो हज़ार चौबीस के जब एनुअल रिजल्ट्स आएंगे, अगर वहां पर इन्होंने रिजर्व्स को पॉजिटिव कर दिया तो डेफिनेटली शेयर प्राइस यहां से भी ऑलमोस्ट दो सौ परसेंट यानी कि पचास रुपए के आसपास देते हुए घूमते हुए देखने को मिलेगा। मेरे दोस्त, जो डेटा डेज इसके छिहत्तर दिन के थे, अभी बहत्तर दिन के रह गए हैं। इसके साथ साथ जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है चौदह साढ़े चौदह परसेंट के आसपास प्रमोटर होल्ड करके चलते हैं। एफ आई आई भी कंपनी के अंदर ओन करके चलते हैं सात परसेंट के ऊपर। डी आई एस की बात करेंगे, डी आई एस ने भी पाँच परसेंट से ऊपर का मेंटेन करके रखा हुआ है। पब्लिक की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा मेजर जो स्टेक है पब्लिक के पास है और पब्लिक धीरे धीरे एक्यूमुलेट भी कर रही है। अल्टीमेटली अगर पब्लिक की बात करेंगे तो seventy two point three zero percent के आसपास पब्लिक ओन करके चल रही है। मेरे दोस्त, ये कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी थी, धीरे धीरे प्रॉफिट मेकिंग की तरफ आगे जा रही है। आपको एक चीज़ और भी आप हर रोज़ न्यूज़पेपर में सुन रहे होंगे कि जिस तरीके से गर्मी का प्रकोप आगे बढ़ता चला जा रहा है और पावर कट जो मेजर पावर कट चल रहे हैं, उससे काफ़ी हद तक लोग क्या है जो रूफ टॉप सोलर पैनल होते हैं वो धीरे धीरे लगवाते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा कि लोग विंड टर्बाइन लगाते हैं, पर एटलीस्ट रूफ जो सोलर होते हैं रूफ के ऊपर लगते हैं तो वो लगवाने की चेष्टा कर रहे हैं लोग। इसका मतलब है लोग धीरे धीरे ये चाहते हैं कि इंडिपेंडेंट तरीके से हम एनर्जी को सेव करें और हम जो सोलर एनर्जी है उस पर कंप्लीटली डिपेंडेंट हो सकें। ठीक है, नंबर एक चीज़। नंबर दू-, दूसरी चीज़, जब यही इंडस्ट्री से रिलेटेड बात आती है हमारी, तो वो कहीं ना कहीं विंड टर्बाइंस वगैरह लगवाने का चेष्टा करते हैं। स्पेशली यूएस में हो गया या बाहरी देशों में तो बहुत बड़ा, बहुत बड़ा और अच्छा कल्चर भी है इस चीज़ का। मेरे दोस्त, धीरे धीरे जैसे ही हम ग्रीन एनर्जी के ऊपर कन्वर्ट होते चले जाएंगे और Suzlon Energy अगर यहाँ से पचास साल रुक गई, फिलहाल ये देखिए नाइनटीन नाइंटी फाइव से इतनी बड़ी लॉस मेकिंग कंपनी थी, फिर भी ये टिके रहे। यानी कि जिद्दी प्रमोटर, जब भी किसी कंपनी का जिद्दी प्रमोटर होता है तो मेक और ब्रेक वाला सिचुएशन होता है। इस कंपनी के साथ भी कुछ वैसा ही देखने को मिल रहा है। फिलहाल जो जिद्दपन कंपनी ने नाइनटीन नाइंटी फाइव से दो हज़ार अठारह तक जो कंपनी ने लॉस मेकिंग चल रही थी और कंपनी को बनाए रखा जिस हद तक कंपनी को, मुझे दिखाता है कि ऐसी वाली जब ऐसी कंपनी प्रॉफिट में आती है तो डेफिनेटली बहुत ऊपर हद तक ये प्रॉफिट कमा के ले जा सकती हैं इंडिया से भी। मेरे दोस्त, इसके साथ साथ गवर्नमेंट की जो सब्सिडीज़ हैं उसका भी इनको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो एटलीस्ट आपके पास एक ऐसी ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड अगर आप कोई ऐसी कंपनी अपने पोर्टफोलियो के अंदर डालना चाहते हैं जिससे गवर्नमेंट की सब्सिडी भी मिलती रहे, प्लस आने वाले समय में कहीं ना कहीं उस चीज़ का, अ, हमको पॉजिटिव इंपैक्ट भी देखने को मिले, क्योंकि एनर्जी का देखिए अगर ऑल्टरनेट सोर्स है या बोले फ्री सोर्स है, वो केवल हमारा है सोलर एनर्जी या हो गया विंड टर्बाइन वगैरह हो गया।
तो उसके क्षेत्र में कंपनी ये काम करती है, इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट आएगा Stock market के अंदर और इस शेयर के ऊपर भी देखने को मिल रहा है। मेरे दोस्त, अगर आप डिपेंडेंट तरीके से एनर्जी को अगर आप सोचते हैं कि ग्रीन एनर्जी आने वाले समय में बहुत कुछ बड़ा कर सकती है, हालांकि इस कंपनी को आपको यहाँ पर गवर्नमेंट की सब्सिडीज़ वगैरह उसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। 2025 तक गवर्नमेंट का जो मॉडल है ग्रीन एनर्जी की तरफ, जीरो कार्बन एमिशन की तरफ, उससे कहीं ना कहीं ऑटो सेक्टर को भी प्रभावित करेगा और कहीं ना कहीं जो ये Suzlon Energy लिमिटेड जैसी कंपनियां हैं इनको भी कहीं ना कहीं प्रभावित करेगा, क्योंकि जब इनके पास सब्सिडी आएगी तो डेफिनेटली इससे कंपनी के मेजर जो लॉसेस होंगे वो कम होते हुए देखने को मिलेंगे और कंपनी फाइनली एक ऐसी रफ्तार की तरफ आगे बढ़ेगी जो इन्वेस्टर्स को मल्टी बैगर रिटर्न डिलीवर कर सकते हैं। मेरे दोस्त, फिर भी देखिए, अब ये तो मैंने प्रॉस बोला एंड अब कॉन्स की बात कर लेते हैं। देखिए, कंपनी अभी भी लॉस मेकिंग है। कंपनी कंपनी में जिस तरीके से उछाल आएगा ऊपर 10-20 परसेंट या 30-40 परसेंट का उछाल आएगा तो डेफिनेटली ये तय रहा कि कंपनी के अंदर 10-20 परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग भी आएगी। आप इस शेयर को अभी भी एक पेनी स्टॉक की तरह लेके चलेंगे तो आप एक अच्छा मोटा मुनाफा आगे समय में बांध सकते हैं। तो डेफिनेटली जब आपके पास एक पेनी स्टॉक की तरह आप इन्वेस्ट करते हो तो छोटी छोटी क्वांटिटी में इसको ऐड करते चले जाओ, जैसे ही शेयर नीचे गिरे तो ऐड करते चले जाओ, जैसे ही शेयर ऊपर चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं, चुपचाप देखते रहो कि आपके पास क्या रिटर्न बन रहा है। मेरे पास, मैंने तो यहाँ तक देखा है कि एक बंदे के पास केवल साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास शेयर पड़ा हुआ है, साढ़े चार सौ रुपये का तो केवल प्रॉफिट पड़ा है Suzlon Energy के अंदर। उसका फंडा ही केवल एक है, वो दो दो चार चार शेयर खरीदता रहता है नीचे और दो दो स्टूडेंट है एक्चुअली में। तो इस तरीके के जब आप पोर्टफोलियो तैयार करते हो तो एज अ स्टूडेंट आपको बहुत कुछ Stock market से सीखने को मिलता है। और मुझे ऐसा लगता है कि Suzlon Energy लिमिटेड एक ऐसा शेयर है जो कि स्टूडेंट को, या आप बिजनेसमैन हैं या आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं, बहुत कुछ सिखा के Stock market के अंदर जाएगा कि अगर आप पेशेंस के साथ किसी शेयर को होल्ड करते हो तो डेफिनेटली रिटर्न बनता ही बनता है। मेरे दोस्त, फिर भी आपका जो Stock market के अंदर जो रिस्क है और जो रिवॉर्ड है, जो आपको रिवॉर्ड मिलना है उसके साथ साथ कहीं ना कहीं रिस्क एसोसिएटेड रहता है, तो आप उस रिस्क को भी ना भूलें, साथ ही साथ जो आपको रिटर्न मिलता जाए उसका thank you बोलते चलें आगे और सीखते रहिए Stock market के अंदर। फिर भी आज मेरी ये यहाँ से मैंने कुछ तथ्य रखे यहाँ पे Suzlon Energy से रिलेटेड फंडामेंटल्स दिखाए कि गुरु गजब के चल रहे हैं और फंडामेंटल्स अगर इसी तरीके से कंटिन्यू रहेंगे, ऐसा लगता है कि अब रहेंगे, क्योंकि 2025 तक जो गवर्नमेंट का जीरो कार्बन एमिशन के थ्रू जो गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, जो ग्रीन एनर्जी की तरफ गवर्नमेंट का जो रुझान है, उससे ऐसा देखने को मिलता है कि इन सारी कंपनीज को प्रॉफिट होने ही होने वाला है। तो आपको अल्टीमेटली अब ये कंपनी एक टर्न अराउंड बिजनेस तो कर रही है और डेफिनेटली टर्न अराउंड बहुत तगड़े तरीके से इन्होंने किया, बिल्कुल यू शेप में रिटर्न इनको, यू शेप में कंपनी की ग्रोथ आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकती है। तो देखते हैं किस तरीके से क्या ये कंपनी काम करेगी। मैं तो वीडियो लेकर के आता ही रहूँगा, फिर भी मेरे दोस्त अल्टीमेट डिसीजन आपको ही लेना है क्योंकि पैसा आपका है मेरे दोस्त। चलिए चैनल आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कल फिर आपके साथ मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।